जय गुरु जी आज हम चर्चा करेंगे पूजा में आने वाले बुरे, फालतू, अश्लील विचारों से कैसे मुक्ति पाएँ और इनके कारण क्या हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ का जयकारा लगाइए। तो लीजिए, आइए शुरू करते हैं। एक सज्जन ने प्रश्न किया, मन बड़ा ही चंचल है, इसको कैसे वश में करें? बिना मन के अग्राहक हुए भजन व्यर्थ है। एक क्षण में ही ये चौदह लोकों में घूम आता है। जन्म भर के कभी देखे सुने ना हो, ऐसे किस्से रच लेता है। यह बड़ा ही चंचल, प्रबल, दुष्ट, ढीठ है। दूसरे सज्जन बोले, भजन करने पूजा में बैठो तो बाहर के घर के रिश्तेदारों के सभी झगड़े झंझट भजन में लाकर सामने खड़ा कर देता है। विषय विकारों के, पर स्त्री के, मांस मदिरा के अश्लील विचार ला देता है। देखो, आप लोगों के विचार से तो आप कोई और हैं और मन कोई और है, मगर असल में बात ये है, आप में ही मन की सतह है, मन से आपकी सतह नहीं है। जो आप हैं वैसे ही आपका मन है। मन तो आपसे ही निकला हुआ है। मन तो सरल बेपैदी का लोटा है, बिना पैसे का गुलाम है आपका। आपके इशारे पर काम करता है। जिन जिन भोग में आपकी रुचि है उसी का आपको ध्यान दिलाता है। आप कहते हैं कि मन भजन नहीं करने देता। भजन आप करना चाहते ही कब थे? धन में, जुए में, मांस मदिरा में, बीड़ी में, सिगरेट में, सिनेमा में, क्लब में, पर स्त्री में, अश्लील चलचित्र में आपकी रुचि है। 24 घंटे में से 23 घंटे इन्हीं का ध्यान करते हैं। एक घंटा राम नाम, गुरु नाम लेने का आडंबर करते हैं। अरे भाई, जो खाओगे वही तो आएगी ना डकार। ग्रामोफोन में जो भरा गया है वही तो बजेगा। हम चाहते हैं खाना पीना होता रहे, नेत्रों से सिनेमा देखते रहो, कानों से फिल्मी संगीत सुनते रहो, स्त्री सत्संग में बंधन ना हो, मगर मन वश में हो जाए तो ये कैसे मुमकिन है? देखो, हम अपने मन में जैसे विचार लाते हैं, जैसे कार्य करते हैं, वैसे ही हमारी आदत बन जाती है। हमारे व्यवहार से कैसे हम दूसरों से क्रोधपूर्वक बात करते हैं, अश्लील वार्तालाप करते हैं, गाली गलौज करते हैं, दूसरों का बुरा चाहते हैं, मन में ताना बाना बुनते हैं कि कैसे दूसरों को ठगा जाए, मन में सोचते हैं कि स्त्री संग कैसे किया जाए। पराई स्त्री को देखकर जैसे विचार मन में लाओगे, फिर जब भजन करने बैठोगे उस वक्त हमारा मन वैसे ही विचार चित्र हमारे सामने प्रस्तुत कर देगा। मन तो हमारा गुलाम है, वो देखता है कि हमारी रुचि किधर है, हमारी इंद्रियों को किधर सुख मिलता है, वैसे ही विचार हमारे मन में ला ला करके देता है। अब इन विचारों को कैसे दूर करें? पहले तो सभी विषय विकारों पर, आदतों पर लगाम लगाइए, मन आपका गुलाम हो जाएगा। आप सोचिए, एक पात्र में गंदा जल भरा हो और उसको साफ करने के दो ही तरीके हैं। पहला, पात्र को उल्टा करके गंदा जल फेंक दिया जाए और फिर साफ भरा जाए, और दूसरा, उसी पात्र में साफ पानी की धार लगातार डाली जाए तो गंदा पानी धीरे धीरे बाहर निकल जाएगा और सारा पानी साफ हो जाएगा, शीशे की तरह। अब दिमाग को तो पात्र की तरह उल्टा कर नहीं सकते। आपको पहले विषय विकारों से, अश्लील सामग्री से मन को परे हटाना पड़ेगा, मन को समझाना पड़ेगा ये रास्ता अच्छा नहीं है। दूसरा, स्वाध्याय करो, अच्छा साहित्य पढ़ो, भागवत चिंतन करो, प्राणायाम करो, गायत्री मंत्र, गुरु मंत्र श्रद्धा से लय से जपने पर मन शांत हो जाएगा, इधर उधर नहीं भागेगा और उसी में आनंद प्राप्त करने लगेगा। आप देखिए, मानिए जैसे राजमिस्त्री दीवार बनाता है, एक एक ईंट जोड़ता है और उस समय आप चाहें तो एक इशारे पर दीवार गिरा सकते हैं, और जब पुरानी दीवार हो जाएगी तो हथौड़े से तोड़नी पड़ती है। ऐसे ही आपकी आदतें हैं, आपके मन के विचार हैं, जो आपका मन व्यसनों में लगा हुआ है। शुरू शुरू में जब आप व्यसन करते हैं तो आप उनको आसानी से छोड़ सकते हैं, और जब धीरे धीरे वो आपकी आदत बन जाती है तो उन्हें छोड़ना आसान नहीं होता। ऐसे ही मन को अपने शुद्ध करने के लिए अपने आचार विहार को शुद्ध करना पड़ेगा, अश्लील चलचित्र वार्तालाप छोड़ना पड़ेगा और धीरे धीरे मन शुद्ध विचारों को ग्रहण करने लग पड़ेगा। भागवत चिंतन करना पड़ेगा, गुरु चरणों में ध्यान लगाना पड़ेगा, गुरु उपदेशों में ध्यान लगाना पड़ेगा, सत्संग में जाना पड़ेगा। और जब आप इन चीजों में ध्यान लगाएंगे, भागवत चिंतन करेंगे तो आपका मन धीरे धीरे निर्मल हो जाएगा, शांत हो जाएगा। कुत्सित विचार सब दूर होते चले जाएंगे और आप शुद्ध शांत होते जाएंगे। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय गुरु जी।